नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, आपके परिवार को डुबाने पर तुला है इस नाम का व्यक्ति। मित्रों, पिछले सात जन्मों से आपके परिवार के पीछे हाथ धोकर पड़ा है और आपको जीवन में थोड़ा सा भी आगे नहीं बढ़ने दे रहा है। तो मित्रों, आखिर कौन वह व्यक्ति है, आखिर इस व्यक्ति की पहचान कैसे की जाए, यही सारी जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। मित्रों, अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी आपके परिवार में कोई खुशी आती है तो अचानक से वह खुशी दुख में बदल जाती है। पूरा परिवार परेशानियों से घिरा रहता है। परिवार में कभी किसी व्यक्ति को रोग हो जाता है तो कभी किसी व्यक्ति के अचानक ही बनते काम बिगड़ जाते हैं। तो मित्रों, आपने सोचा है कि आखिर ऐसा क्यों होता है, आखिर आपने ऐसी क्या गलती की है? जी हाँ, बिल्कुल आपके मन में यही सवाल आता होगा। लेकिन आपको बता दें कि कभी-कभी इन सब के पीछे कुछ लोगों का भी दोष रहता है जो आपको आगे नहीं बढ़ने देते। लेकिन आपको सबसे पहले यह जानना होगा कि आखिर यह व्यक्ति होते कौन है और इनकी पहचान कैसे की जाए। तो मित्रों, वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिएगा, वीडियो में बताई गई एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले तो आप सभी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। मित्रों, इंसान की आदतें और उनके औरों के प्रति बर्ताव और उनकी सोच, यही सब चीज़ें इंसान को अच्छा या बुरा बनाती है। हम सब तरह के लोगों से घिरे हुए हैं, फिर चाहे वो लोग अच्छे हो या बुरे हो, ये हमें तय करना है कि हमें किसके साथ रहना है और अच्छे लोगों के साथ या बुरे लोगों के साथ। मित्रों, हमारे जीवन में हमें तरह-तरह के लोग मिलते हैं, अच्छे, बुरे, बुरी संगति वाले, हमारा अच्छा चाहने वाले, हमारा बुरा चाहने वाले। लेकिन सबसे ज़रूरी बात तो ये है कि हमें बुरे लोगों की पहचान होनी चाहिए, नहीं तो जिन्हें आप अच्छा समझते हैं, अपना समझते हैं, बाद में जाकर वही लोग आपके परिवार के खिलाफ कुछ बुरा करते हैं या आपको और आपके परिवार को धोखा देते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि आपके साथ और आपके सामने अच्छा व्यवहार करने वाला इंसान अच्छा ही हो, क्योंकि कहते हैं मित्रों कि हर इंसान के दो रूप होते हैं।
आपके और दूसरों के बारे में उस इंसान की सोच कैसी है या फिर वो इंसान आपसे कितना वफादार है, ये सब चीज़ें एक इंसान को अच्छा या बुरा साबित करती हैं। तो मित्रों, आपको इस वीडियो में कुछ बात हैं जो बताएंगे कि किस तरह से आप अच्छे और बुरे की पहचान कर सकते हैं। आपको मित्रों, बुरे लोगों की सबसे बड़ी पहचान यह होगी कि वे आपकी कामयाबी से कतई खुश नहीं होंगे। अब यह तो सभी को पता है कि आपकी कामयाबी से आपके अपने ही खुश नहीं होते हैं, तो फिर ये आपके दुश्मन और बुरे लोग कैसे खुश रहेंगे। यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल मन में यह आता है कि आखिर इनकी पहचान कैसे करें और इनसे दूर कैसे रहें। मित्रों, आपकी कामयाबी से जलने वाला व्यक्ति हमेशा ऊपर से बहुत खुश दिखाई देगा, इतना खुश कि आपके परिवार से भी। तो मित्रों, इसमें जब वह आपसे भी ज़्यादा खुश दिखाई दे रहा है तो उसका कुछ ना कुछ स्वार्थ जरूर होगा। जी हाँ, अक्सर ध्यान रखिएगा कि जब भी आप आगे बढ़ेंगे तो आपको गिराने वाला भी कोई अपना ही होगा जो आपके बहुत करीब होगा। तो जो इंसान आपकी कामयाबी से जले, आपकी कामयाबी को हर चीज़ में किसी न किसी प्रकार का नुक्स या बुराई निकाले, तो समझ जाइए कि यह व्यक्ति आपकी ज़िंदगी के लिए कतई सही नहीं है। इससे आपको तुरंत पीछे छुड़ा लेना है। और मित्रों, जो व्यक्ति हमेशा आपसे किसी प्रकार की बहस करता हो, आपके घर में आता हो और हर वक्त आपको किसी न किसी बात के लिए टोका-टाकी करता है, आप कुछ भी अपनी बात उन्हें मानने के लिए कह, कहते हैं तो सामने वाला व्यक्ति आपकी बात नहीं मानता है। तो आखिर क्या कारण है कि सामने वाला व्यक्ति आपकी बात नहीं मान रहा है? मित्रों, इसका सबसे सीधा स्पष्ट है कि वह चाहता है कि केवल आप उसके ही कहने पर चलें, आप केवल उसकी ही सुनें। तो यह गलत है, क्योंकि ऐसे लोग आपको मित्रों मुसीबत में डाल सकते हैं, क्योंकि जो अपने होते हैं वे हमेशा अपनों का कहना मानते हैं, अपनी वाली नहीं चलाते हैं। अब ऐसे लोगों से आपको दूर रहना है जो ना तो आपकी बात माने और केवल वे यही चाहे कि जो वे कहे आप वही करें। इसलिए मित्रों, इन तरह के लोगों के आपको दूरी बनाकर बहुत रखना है। वहीं कुछ लोग ऐसे भी मिलेंगे जिन्हें झूठ बोलने के अलावा जीवन में कुछ भी नहीं आता है।
अब वह लोग या तो आपके परिवार के भी हो सकते हैं, आपके मित्र भी हो सकते हैं या आपके साथ कार्य करने वाले सहकर्मी भी हो सकते हैं, क्योंकि झूठे लोगों का कोई भी नहीं रहता है मित्रों। झूठे लोग केवल अपनी झूठी शान दिखाने में ही रहते हैं और झूठे लोगों की संगति में रहने वाला व्यक्ति भी हमेशा बर्बादी की राह पर जाता है। यह बात शत प्रतिशत सत्य है, क्योंकि झूठ का सहारा कुछ भी नहीं होता है और यदि आप एक झूठे व्यक्ति के साथ रहेंगे तो उसकी संगति में आपकी छवि भी धूमिल होगी और आपका व्यवहार, आपका पैसा, आपका घर, आपका स्वभाव सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। इसलिए मित्रों, झूठे लोगों की पहचान करना बड़ा ही आसान है। कैसे? कि जब भी कोई व्यक्ति सच बोलता है तो उसके होठ और उसकी आंखें कभी भी लड़खड़ाएगी नहीं। मित्रों, झूठे लोगों की पहचान आप जब भी करें तो केवल उसके होठ और उसकी आंखें, इन दोनों पर ध्यान रखें, क्योंकि इन्हीं वजह से आप मित्रों सरल भी रहेंगे और सुरक्षित भी रहेंगे। वहीं आपको बता दें कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमेशा अपनों को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। अब ऐसे लोगों की पहचान किस तरह से करें? ऐसे लोगों को आप अक्सर किसी बड़ी मीटिंग या अपने दोस्तों की महफिल में लेकर जाएं और कुछ ऐसे वर्ड बोले तो अगर आप अगर अपनी अच्छाई बरत रहे हैं, अपनी अच्छाई लोगों के सामने रखेंगे तो कहीं ना कहीं वह व्यक्ति आपको नीचा दिखाने की कोशिश करेगा ही। चाहे वह धीरे से कुछ नुक्स निकालेगा, चाहे कुछ ऐसी बात करेगा जिससे आप उसे आसानी से समझ लेंगे कि यह व्यक्ति केवल अपने स्वार्थ के लिए आपके साथ रह रहा है, आपको नीचा दिखाने की कोशिश कर रहा है। इसलिए ऐसे लोगों को ना तो आपके घर में आपको आने देना है, क्योंकि यही लोग आपको जलील भी करते हैं मित्रों। जी हाँ, ध्यान रखिएगा कि आपका सबसे बड़ा अपमान यही साबित होगा कि जो व्यक्ति आपको नीचा दिखाते हैं, आप उन्हीं के साथ घूमते हैं और रहते हैं। वहीं चाणक्य ने एक बात कही है कि यदि आप अपनी हैसियत के बराबर लोगों के साथ रहोगे तो बहुत सरल सक्षम रहोगे, और जिस दिन आपने अपनी हैसियत से ज़्यादा लोगों के पैर पकड़ लिए तो यकीन मानिए मित्रों, ना तो आपको कोई वर्चस्व रहेगा, ना ही आपका कोई मान रहेगा और मा ना ही कोई सम्मान रहेगा। इसलिए आपको अपनी औकात वाले लोगों के साथ ही रहना चाहिए।
यह एक अच्छी बात श्री चाणक्य जी कहते हैं। वहीं मित्रों, एक बात हमारे गुरुजी भी कहते हैं कि विनाश काले विपरीत बुद्धि। इसका अर्थ है कि जब इंसान विनाश की ओर जाता है तो उसकी बुद्धि काम करना बंद कर देती है। और ऐसे लोग यदि आपके जीवन में होंगे तो मित्रों, यह कहावत यहाँ पर सही बैठती है कि विनाश काले विपरीत बुद्धि, क्योंकि आपको ध्यान रखना है कि जब आपकी बुद्धि अच्छी रहेगी, आपकी सोच अच्छी रहेगी, तभी आप लोगों को आसानी से पहचान पाएंगे और उन्हें समझ पाएंगे। तो मित्रों, वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। मित्रों, कमेंट बॉक्स में गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। मित्रों, गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे और दैनिक राशि फल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाइएगा।